हेलो गाइस, मेरा नाम है Sumit Kumar और आप देख रहे हैं boost yourself be inform better. तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आपको इस वीडियो में पता चलेगा कि कुछ लोगों को क्या हो रहा है HPCL Apprenticeship में 2022 के लिए अवार्ड लेटर प्राप्त हो रहा है, ठीक है। अभी यानी कि इसी महीने में या दो दिन पहले या एक दिन पहले कुछ लोगों को अवार्ड लेटर प्राप्त हुआ है। अब आपको शायद ध्यान होगा कि जब HPCL Apprenticeship का प्रोग्राम चल रहा था 2021 का, उस बार जब आ, मेडिकल हुआ था, ठीक है, मेडिकल के दौरान ही मैंने एक वीडियो बनाया था कि आपका मेडिकल के बाद क्या होगा, व्हाट आफ्टर मेडिकल। सो उस वीडियो में मैंने बहुत कुछ बताया था कि आपका मेडिकल के बाद क्या होने वाला है। वहाँ पे दो प्रकार के कैंडिडेट होने वाले हैं, जो कि वन तो वो होंगे जो सेलेक्ट हो चुके होंगे, जिन्हें अपना अवार्ड लेटर मिल चुका होगा, लेकिन दूसरे वो कैंडिडेट होंगे जिनका स्कोर कम होने की वजह से उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया होगा। हालांकि वो मेडिकल तक तो पहुंचे थे, लेकिन उनका स्कोर कम हो जाने की वजह से उन्हें रिजेक्ट कर दिया गया था, ठीक है। यहाँ पर उनके लिए क्या हुआ, एक महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पे HPCL के द्वारा भेजी गई है, ठीक है। कॉल किया गया या तो मेल भी भेजा गया है, ठीक है। तो उन्हें अवार्ड लेटर प्राप्त हो रहा है। ऐसा इसलिए हो रहा है कि HPCL Apprenticeship में कुछ लोग काम कर रहे होंगे, उन्हें कोई नई कोई नई अपॉर्चुनिटी अगर मिल गई होगी उन कैंडिडेट्स को तो उन्होंने छोड़ दिया होगा, ठीक है। या तो सीट्स उन्होंने निकाली होगी तो उतने कैंडिडेट उन्हें वहाँ पर सेटल नहीं हो पाए होंगे, ठीक है। तो उस सीट्स को भरने के लिए क्या हो रहा है कि जितने भी कैंडिडेट थे, मैंने पहले आपको बता दिया था कि HPCL के पास अगर आपने इंटरव्यू और मेडिकल दिया हुआ है या आपने इंटरव्यू भी दिया हुआ है तो उसके अकॉर्डिंग क्या है आपका, वहाँ पर आपको आ, वो लोग एक डेटा रखते हैं आपका, ठीक है। सो उस डेटा के आधार पर ही उन्होंने क्या किया, आपके नंबर पर कॉल किया है आपको ये बताने के लिए कि यू आर सेलेक्टेड, ठीक है। और आपको नेट्स पोर्टल चेक करने के लिए कहा गया है और नेट्स पोर्टल में आप क्या देख पाते हैं, अपना अवार्ड लेटर देख पाते हैं। इस प्रकार से जो भी कैंडिडेट अपने नेट्स पोर्टल पर जाते हैं वो सबसे पहले क्या देखते हैं कि उनका अवार्ड लेटर वहाँ पे दिख रहा है उन लोग को, और वो लोग अवार्ड लेटर डाउनलोड कर लेते हैं। लेकिन सबसे मेन बात यह है कि अभी उनके पास सात दिन है या छः दिन का वक्त है या सात दिन का वक्त है, ठीक है, जब भी वो देखते हैं। सो प्लीज़ पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगा, जिन भी कैंडिडेट ने अभी तक अपना अवार्ड लेटर डाउनलोड नहीं कर रखा है, प्लीज़ मेरी वो वीडियो देख लेना जहां मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको अवार्ड लेटर डाउनलोड करना बताया है, ठीक है। उस अवार्ड लेटर वाली वीडियो को आप देख लीजिए, स्टेप बाय स्टेप आपको सब कुछ मिल जाएगा कैसे अवार्ड लेटर को डाउनलोड करना है। अगर आप कुछ गलती करते हैं तो आपका जो अवार्ड लेटर है वो डिक्लाइन में पहुंच जाएगा, आप वहां पे किसी भी तरीके से डिक्लाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो गलती हो जाएगी आपसे, आपका अवार्ड लेटर आपके हाथ में नहीं आएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि वो वीडियो सबसे पहले देख लीजिए, ठीक है। पंद्रह मिनट की वीडियो होगी और उसके बाद अपना अवार्ड लेटर आप डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। पहला ये है। और दूसरा आपका ये सिचुएशन ये आ रहा होगा, आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होंगे, आप ये समझ रहे होंगे कि एक हफ्ते मेरे पास है या पाँच दिन मेरे पास है या चार दिन है, व्हाटएवर जितना भी आपके पास समय है, आप एक जून को वहाँ पर रिपोर्ट कैसे करेंगे। कुछ कैंडिडेट के सवाल हैं, सबसे पहले मैं वो सवाल आपको बता देता हूँ, फिर मैं अपने आपके जो व्यूज़ होंगे, मैं अपना जो व्यूज़ होगा वो दूंगा कि आपको करना क्या चाहिए इस पर, ठीक है। सबसे पहला जो comment है आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लिखा है रितेश कुमार का, सर वन जून को रिपोर्टिंग है और अभी तक पुलिस वेरिफिकेशन नहीं बना है और ना ही बैंक की मैंडेट हमको मिला है, ठीक है। पहला क्वेश्चन ये रहा।
और कल संडे है और दो दिन में कैसे होगा ये बताइएगा सर, और क्या रिपोर्टिंग टाइम चेंज हो सकता है क्या? यहाँ पर एक मेन इंपॉर्टेंट बात आती है कि आपको रिपोर्टिंग टाइम चेंजमेंट की, ठीक है। सो रिपोर्टिंग टाइम चेंजमेंट के विषय में मैं भी जानता हूँ कि ठीक है आपके पास पाँच दिन है या चार दिन है तो आप वहाँ पर एक जून को ही प्रेजेंट होना आपको ज़रूरी है, ठीक है, ये तो बात मानते हैं। लेकिन पाँच दिन में ही कैसे टिकट टिकट्स अवेलेबल हो पाएंगी अगर आपका रिपोर्टिंग वेन्यू दूर है आपके घर से, ठीक है, ये ये मैं भी जानता हूँ। तो इसके लिए आप क्या कीजिए, मैं तो ये नहीं बता सकता कि आपका रिपोर्टिंग ऑफिसर वो चेंज करेंगे या नहीं करेंगे। सबसे पहले आपको अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर से यहाँ पे बात करनी है, ठीक है। वट जो भी आपके रिपोर्टिंग ऑफिसर हो उनसे बात कीजिए। आपका जो Award Letter है उसमें आपको उनका नंबर मिल जाएगा, नहीं मिलता तो उनका मेल आईडी तो होगा ही होगा वहाँ पर, उनसे कॉन्टैक्ट कीजिए। जैसे ही कॉन्टैक्ट होता है उनसे बोलिए सर मेरा ये ये इशू है, ठीक है, तो टिकट्स की वजह से नहीं मैं आ पा रहा हूँ या किसी और वजह से नहीं आ पा रहा हूँ, ठीक है, उनसे बात कीजिए सबसे पहले तो। तो वो अगर एक्सटेंड कर देते हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं, नहीं तो आप किसी भी तरीके से एक तारीख को पहुँचिए, ठीक है। पहला तो ये दिक्कत हो गई आपकी। इसके लिए इशू के लिए आप यहाँ पे कॉल कीजिए, आपको क्या इशू हो रहा है पहुँचने में, ठीक। अब दूसरी हम लोग बात करते हैं पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट की और यहाँ पे बैंक मैंडेट फॉर्म की, ठीक है। सो पुलिस वेरिफिकेशन जो सर्टिफिकेट है आपका, सबसे पहले तो वो एक महीना उसको लगता है, ठीक है, बनने में। और अगर आपने पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म अभी तक नहीं देखा है कैसे बनवाना है, तो ऑलरेडी मेरे चैनल पर ऑलरेडी वीडियो पड़ी हुई है, उसमें बड़ा बड़ा लिखा हुआ है कि पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म कैसे बनवाएं। सो सबसे पहले आप वो देख लीजिए, ठीक है। पुलिस वेरिफिकेशन का फॉर्म जो होता है वो HPCL कभी भी नहीं भेजता है, कहीं पे भी नहीं भेजता, ठीक है। आपको वो केवल लिखा होता है कि पुलिस वेरिफिकेशन बनवाइए और उसका क्या प्रोसीजर है बनवाने का वो मैंने आपको ऑलरेडी वीडियो में बता दिया है, ठीक है। HPCL Apprenticeship की जो प्लेलिस्ट है मेरी, उसमें आपको ये वीडियो मिल जाएगा। सो पुलिस वेरिफिकेशन का फॉर्म आप अच्छे तरीके से बनवाइए, कैसे बनवाना है सारा सब कुछ इसमें आपको पता चल जाएगा। HPCL इसके लिए आपके लिए कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है, वो कोई भी फॉर्म नहीं भेजता आपको पुलिस वेरिफिकेशन के लिए। अब हम लोग बात कर लेते हैं दूसरे सेक्शन की, यानी कि बैंक मैंडेट फॉर्म की। सो बैंक मैंडेट फॉर्म के लिए आपको हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करना पड़ेगा। ज्वाइन करते ही आपको वहाँ पर एक बैंक मैंडेट की पीडीएफ जो है वो ऑलरेडी मिल जाएगी वहाँ पर, ठीक है। HPCL ने अभी आपको बैंक मैंडेट का फॉर्म नहीं दिया है तो आप उसके भरोसे मत बैठिए, क्योंकि वो दो दिन से तीन दिन लगा देगी, ठीक है, HPCL। और उसी का ही HPCL का ही बैंक मैंडेट फॉर्म मैंने ऑलरेडी Telegram Channel पर ऑलरेडी दे के रखा हुआ है। आप जैसे ही ज्वाइन करेंगे हमारे Telegram Channel को, लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अगर आप लिंक नहीं क्लिक कर पा रहे हैं तो टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ पर सर्च कीजिए Boost Yourself HPCL, आपको हमारा चैनल दिख जाएगा, उसे ज्वाइन कीजिए, ठीक है। बोथ चैनल है और ग्रुप भी है, दोनों को आप ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ दोनों में ही आपको बैंक मैंडेट की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है, मीडिया सेक्शन पर। और अगर आपको नहीं मिलती है तो आप मैसेज कीजिए, मैं आपको पीडीएफ जो है वो आ, हमारे Telegram Channel पर इस वीडियो के अपलोड होते ही वहाँ पर दे दूंगा। सो कोई घबराने की दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। उसको भरिए और कैसे उसको वेरीफाई कराना अपने बैंक से, उसकी भी मैंने वीडियो ऑलरेडी बना के रखी हुई है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखेंगे बैंक मैंडेट फॉर्म में भरते समय क्या क्या जानकारी आपको देनी है, क्या क्या गलती आप ना करें ताकि आपका बैंक मैंडेट फॉर्म रिजेक्ट ना हो जाए। सो ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के रखी हुई है, आप उसको देख लीजिए। और स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे बैंक मैंडेट फॉर्म को भरना है, कैसे वेरीफाई कराना है, वो भी मैंने अपनी वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। आप अच्छी तरीके से हमारे प्रीवियस वीडियो को देखिए, स्क्रॉल डाउन कीजिए आप प्लेलिस्ट को अच्छी तरीके से HPCL Apprenticeship playlist है उसको स्क्रॉल डाउन कीजिए, सारी की सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी, ठीक है। उधर पे आप उनका टाइटल भी पढ़ सकते हैं और थंबनेल में भी देख सकते हैं, सब कुछ आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आप दूसरा क्वेश्चन देख पाएंगे, भैया जी मुझे लेटर आ गया है, ठीक है, फर्स्ट जून को ज्वाइनिंग है, एंड then इसके बाद आ, क्या मैं बात कर कर थोड़ा डेट एक्सटेंड करा सकता हूँ? जी आप एक्सटेंड करा सकते हैं, लेकिन रिपोर्टिंग ऑफिसर के ऊपर पूरा डिपेंड करता है कि अगर वो एक्सटेंड करना चाहेंगे तो करेंगे, नहीं तो वो ये कहेंगे कि आपको जैसे भी तैसे एक जून को पहुंचना है, ठीक है। तो उनके ऊपर निर्भर करता है, मैं यहाँ से कुछ नहीं बोल सकता कि वो एक्सटेंड करेंगे या नहीं करेंगे, पूरा का पूरा उनके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। फिलहाल आप बात कर सकते हैं उनसे एक्सटेंड करने की डेट को, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, ठीक है। केवल इसी बेसिस पे आप काम कीजिए, उनसे बात कर लीजिए, आप एक बार में ही अपने सारे डाउट क्लियर कर लीजिएगा, ये मैं बोल रहा हूँ। बार बार उनको आप कॉल करेंगे तो वो ऑफिसर्स हैं, ठीक है, बॉस हैं वहाँ के, तो वो दिक्कत कर जाएंगे, ठीक है, उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी क्योंकि वो डेली बेसिस पे बहुत ज़्यादा काम करते हैं। अगर आप डिस्टर्बेंस वहाँ पे क्रिएट करेंगे सो आपके लिए ही बेनिफिशियल नहीं होगा ये, ठीक है। सो आप एक बार अगर कॉल कर रहे हैं तो एक बार में सारे डाउट पूछ लीजिए। अगर आप डेट एक्सटेंड कराना चाहते हैं तो आप प्लीज़ पूछिए, ठीक है, इसके लिए। अगर नहीं करते तो आपको एक जून को ही फ़्लाइट पकड़िए, चाहे तो आप ट्रेन का टिकट बुक कराइए तत्काल, जैसे भी कराना आप कराइए, लेकिन वहाँ एक तारीख को पहुँचिए, ठीक है। देन इसके बाद मेरे पास और सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो फ़ोटो कॉपीज़ हैं वो मान जाएंगे? नहीं, फ़ोटो कॉपीज़ आपकी नहीं चलेगी, आपको ओरिजिनल के साथ ही वहाँ पहुँचना पड़ेगा, क्योंकि अगर ओरिजिनल आपके पास नहीं होगा तो वो फ़ोटोकॉपी नहीं एक्सेप्ट करेंगे, आपको ओरिजिनल के साथ ही पहुंचना है, ठीक है। अगर हाँ बहुत ज़्यादा आपका कुछ ऐसा सिचुएशन हो गया कि आपको ओरिजिनल नहीं मिल पा रहा है तो शायद वो लोग कर लेंगे, लेकिन अगर आप ऐसे मान जा रहे हैं वहाँ पे कि सर मेरे पास ओरिजिनल नहीं है, मैं कल दे दूँगा परसों दे दूँगा, ऐसा नहीं चलेगा। आप एक बार में जा रहे हैं तो अपने ओरिजिनल लेके जाइए, ठीक है। ऐसा मत कीजिए, गलत इंप्रेशन पड़ता है अगर आप सारे डॉक्यूमेंट के साथ वहाँ पर नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो अपना इंप्रेशन मत ख़राब कीजिए, अपना डॉक्यूमेंट्स अपना लेके जाइए, फोटोकॉपी का सेट एक और प्लस डॉक्यूमेंट्स जो भी आपको अपने अवार्ड लेटर पर दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है, सेकेंड नंबर पे। और नीचे दे रखा है कि बिकॉज अभी मैं बैंगलोर में जॉब कर रहा हूँ तो डॉक्यूमेंट घर में है, प्लीज़ घर सबसे पहले आप जाइए, पहले तो एक्सटेंड की बात कीजिए, आपका ये वैलिड रीज़न है कि आप दूसरी जगह पर हैं, ठीक है, आप एक्सटेंड कराइए, देन उसके बाद आप घर जाइए, घर से सारे डॉक्यूमेंट्स उठा के सारे सारे आप कोई भी ट्रेन के टिकट या फिर फ्लाइट की टिकट बुक करके डायरेक्ट जाइए, अपने रिपोर्टिंग वेन्यू पर जाके पहुंचिए, ठीक है, रिपोर्ट करिए। यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, सर क्या डेट चेंज हो सकती है रिपोर्टिंग ऑफिसर के थ्रू? हो सकती है, maybe it is possible, but हम हंड्रेड परसेंट नहीं कह सकते कि वो चेंजमेंट ही कर देंगे, ठीक है। ऐसा कहीं पे भी नहीं लिखा है कि वो लोग चेंज करने के लिए बाध्य हैं, आपको पहुंचना है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने कह रखा है कि चेंज कर देंगे या नहीं करेंगे वो उनके ऊपर डिपेंड करता है, ये इसका आंसर था। आप अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर से इस बारे में बात जरूर कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद बात करते हैं दूसरे क्वेश्चन के, विद इन टू डेज में bank e mandate form, police verification form कैसे बनाया जा सकता है। देखिए अब बात मैं ये गाली कर लेता हूँ कि पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म जो होता है वो 28 दिन तक बनता है आपका, 30 दिन उसको लगते हैं, ठीक है। बैंक के मैंडेट फॉर्म को आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा लगेगा अगर बैंक में ज़्यादा भीड़ है तो, वैसे वो 15 मिनट में ही हो जाता है, ठीक है। बैंक की मैंडेट फॉर्म की जो वीडियो है क्या कैसे आपको भरना है अच्छी तरीके से, कैसे आपको वेरीफाई कराना है, ऑलरेडी मेरे चैनल पर पड़ी हुई हैं, आप स्टेप बाय स्टेप सारी वीडियोस को देख लीजिए, क्योंकि अगर मैं इस वीडियो में बहुत ज़्यादा बताने लगूंगा वीडियो लंबा हो जाएगा, हौच पौच हो जाएगा, ठीक है, जिगजैग मोशन हो जाएगा यहाँ पर, तो इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वो डेडिकेटेड वीडियोज़ है बैंक की मैंडेट के ऊपर। सो आप उसे क्लिक करके खोलिए, ठीक है, आपको पूरा बैंक की मैंडेट दिखेगा। देन आप पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म खोलिए वीडियो, तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म के विषय में देखेगा कि आपको कैसे बनाना है। दोनों वीडियोस ऑलरेडी मेरे चैनल पर उपलब्ध हैं, जो नए कैंडिडेट हैं वो मुझे अभी इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं तो जाकर उन वीडियोस को चेकआउट कर लीजिए। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये बात हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं कि कुछ लोग यहाँ पे कहेंगे कमेंट्स में, सर ये बताइए हमने पुलिस वेरिफिकेशन बनवाया लेकिन उसको बनवाने में 28 दिन का समय लग रहा है, तो क्या HPCL मान जाएगी इस बस इस विषय में कि वो 28 दिन के बाद हमारा पुलिस वेरिफिकेशन एक्सेप्ट कर लेगी? ठीक है, हाँ मान जाएगी, क्योंकि मैं खुद इसका एक एग्जाम्पल हूँ। मेरा जो पुलिस वेरिफिकेशन मैंने सबमिट किया था वो एक महीने के बाद किया था, क्योंकि उसको बनने में टाइम लगता है, ठीक है आपका। सो इसके लिए बिल्कुल भी घबराइए मत कि आपका पुलिस वेरिफिकेशन बनेगा या नहीं बनेगा, या एक्सेप्ट होगा या नहीं एक्सेप्ट होगा। आपको सीधा सीधा क्या करना है, जो भी मैंने उस वीडियो में बताया होगा ना पुलिस वेरिफिकेशन वाली वीडियो में कि आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे अपना पुलिस वेरिफिकेशन बनवाना है, आपको वहाँ पर मैंने कुछ रिसीप्ट दिखाई थी, आपको ध्यान होगा। जब आप पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म बनवाने जाएंगे तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म मिलेगा, देन उसके बाद आपको रिसिप्ट मिलेगी, उन दोनों की आप फोटो कॉपी करा लीजिएगा, ओरिजिनल वहाँ पे जमा हो जाता है, ठीक है, एसएसपी ऑफिस में। सो आप उनकी फ़ोटो कॉपी करा के अच्छे तरीके से अपने जो HPCL है, ठीक है, वहाँ पे दे दीजिए, sir my documents is under process, ठीक है, वो अभी बनने को पड़ा हुआ है, जैसे ही बन जाएगा मैं आपको सूचित कर दूंगा, ठीक है, इन्फॉर्म करके मैं वो सारा डॉक्यूमेंट्स वहाँ से मंगा कर आपको दे दूंगा, ठीक है। आप किसी भी अपने पापा से मंगवा लीजिए वो डॉक्यूमेंट एसएसपी ऑफिस से, या तो आप एक दिन का छुट्टी लेके भी अपने घर पे जाके एसएसपी ऑफिस में जाके वो डॉक्यूमेंट कलेक्ट करके फिर से आके अपने ऑफिसर्स को दे सकते हैं। इसके लिए कोई भी रोक टोक नहीं है। आपका पुलिस वेरिफिकेशन वो भी जानते हैं कि 4 दिन में it is impossible task to get your police verification certificate, ठीक है, from SSP office, it is impossible task. So ये नहीं हो सकता और आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए कि आप भागा दौड़ी करेंगे, इससे कुछ नहीं होगा, ठीक है, नहीं बनता है, मैं ये बता रहा हूँ आपको। तो इससे ज़्यादा भागा दौड़ी मत कीजिए, आप अपना प्रूफ के तौर पर ले जाइए जो भी आपका, चाहे ऑनलाइन मोड से आप बनवा रहे हो चाहे ऑफलाइन मोड से बनवा रहे हो, रिसीप्ट तो आपके पास होती है ना कि आपने इतना पेमेंट किया हुआ है पुलिस वेरिफिकेशन के लिए। सो उस रिसीप्ट को आप ले जाइए और अपने HPCL में बता दीजिए, sir my documents is under process, ठीक है, तो they will accept your document, your slip, okay. So वो स्लिप एक्सेप्ट कर लेंगे और आपको कह देंगे ठीक है आप जब आएगा तब दे दीजिएगा, ठीक है। ये यहाँ पर एक जो uh, सबसे बड़ा डाउट था वो क्लियर हो चुका है, इसका मैं एक एग्जांपल हूँ। मैंने भी वहाँ पे अपना जो स्लिप था वो भी वही दिया हुआ था, एक महीने के बाद मैंने अपना डॉक्यूमेंट वहाँ पे दे दिया था, ठीक है। पहले तो ये बात हो गई।
दूसरी बात है बैंक की मैंडेट फॉर्म की, सो वो आपको करवाना ज़रूरी है, उसमें ज़्यादा समय नहीं लगता, ठीक है, आप करवा लीजिए। हाँ, यहाँ पर कोई भी बैंक आपका चलेगा। और हाँ, बहुत ज़्यादा बैंक की मैंडेट के जो सवाल है ना वो आपको उसी वीडियोस में मिल जाएंगे जिस वीडियोस में मैंने आपको बताया कि बैंक की मैंडेट फॉर्म को कैसे भरना है, कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको सब प्रोसेस करना है। वो सारे के सारे सवाल जो भी आपके मन में अभी बैंक के मैंडेट के प्रति गूंज रहे हैं वो सारे के सारे सवाल आपको वहाँ पे मिल जाएंगे, तो घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले तो एक मेन इंपॉर्टेंट बात यह है कि भाई साहब आपको इस चैनल पर एक से एक वीडियो आपको मिलेगी जो भी आपका डाउट है, लेकिन आप लोग देखते नहीं हैं, आप लोग स्क्रॉल डाउन नहीं करते। आप सबसे पहले आपके पास एक चैनल है, ठीक है, सर्च करिए Boost Yourself HPCL, उसकी प्लेलिस्ट में जाइए, कौन कौन सी प्लेलिस्ट सर ने बनाई हुई है, ठीक है, उन प्लेलिस्ट में जाके स्क्रॉल डाउन कीजिए, आपको अपने आपके मतलब की वीडियो मिलती है कि नहीं मिलती है। मैं शर्त लगाकर ये बोल सकता हूँ कि आपके जो भी डाउट्स हैं सारी वीडियोस में कवर अप है, ठीक है, आपके सारे डाउट मैंने कवर करके रखे हुए हैं, क्योंकि आपसे पहले भी, आप तो अभी वैकेंट सीट के लिए सिलेक्ट हुए हैं ना कैंडिडेट्स, आपके पहले ही मैं बहुत सारे डाउट को क्लियर कर चुका हूँ। सो घबराने की कोई दिक्कत की बात नहीं, आपको ट्रेन की टिकट्स नहीं मिल रही है, आप एक्सटेंड करा के जा सकते हैं, लेकिन पूरी तरीके से डिपेंड करता है आपके रिपोर्टिंग ऑफिसर पर, वो करते हैं या नहीं करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो फिलहाल आप जाने का सोचिए, जितनी सबसे पहले तो ये बात है, आप जाने का सोचिए, रिपोर्ट करने का सोचिए जितनी जल्दी। डॉक्यूमेंट्स के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि आपके पास जो डॉक्यूमेंट है वो दो की ज़रूरत केवल पड़ती है, बाकी के सारे आपके पास डॉक्यूमेंट होंगे। पहला है पुलिस वेरिफिकेशन, उसकी वीडियो में बता चुका हूँ, वो आप देख लीजिए कैसे करते हैं। और अगर आपके पास स्लिप है तो स्लिप जाकर दिखा दीजिए उनको कि सर मैंने अप्लाई कर दिया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपका एक्सेप्ट हो जाएगा। महीने भर में जैसे ही आएगा, महीने भर में आप घर जाइए, घर से फिर डॉक्यूमेंट लेके सबमिट कर दीजिए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। दूसरा आपका आता है बैंक की मैंडेट फॉर्म, वो भी आप Telegram Channel पर मेरे पा सकते हैं, ठीक है, वहाँ पे, और मैं दोबारा से भी उसको दे दूंगा। उसको भरने का जो प्रोसेस है, उसको वेरीफाई कराने का प्रोसेस है, उसमें कुछ कुछ गलतियाँ आप करते हैं तो वो सारी गलतियों के लिए वीडियो को स्क्रॉल डाउन आपको करना पड़ेगा मेरी प्लेलिस्ट में, जिसका नाम है HPCL Apprenticeship, ठीक है। आप स्क्रॉल डाउन करिए, आपके मतलब की सारी चीज़ें वहाँ पे मिल जाएंगी। ऐसा इट इज़ इम्पॉसिबल, ऐसा इम्पॉसिबल है भाई साहब कि आपको सारी वीडियोस में कुछ भी जानकारी ना मिले। सारे डाउट्स मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ, ठीक है।